हेलो दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है, इसलिए आप बने रहिए आखिरी तक हमारे वीडियो में। आपको बताते हैं आज आपको Vivo, Oppo, OnePlus और Realme चारों कंपनियों के फ़ोन के नाम आपने ज़रूर सुने होंगे और बहुत अच्छे से सुने होंगे आप, लेकिन आपको बहुत सारे लोगों को ये बात नहीं पता होगा कि चारों कंपनी जो हैं वो एक ही कंपनी है। जी हाँ दोस्तों, एकदम सच। वो Vivo, Oppo, Realme, OnePlus चारों कंपनियां एक ही कंपनी हैं और उन्होंने अलग अलग तरीके से अपने मार्केट में कब्जा करने के लिए अलग नाम से अलग CEO रखकर अलग अलग डिवीज़न बनाए हैं। जानते हैं पूरा सच, बने रहिए हमारे साथ पूरे आखिरी तक वीडियो में। जैसा कि दोस्तों आप सभी लोग जान चुके होंगे कि ये चारों कंपनी एक हैं और कैसे एक हैं हम आपको बता देते हैं। इस जो कंपनी है, मेन जो कंपनी है उसका नाम है BBK, और BBK group की ये चार अलग डिवीज़न है जिसका कि नाम है Vivo, Oppo, OnePlus और Realme। चारों कंपनियों के CEO भी अलग हैं, जबकि BBK जो एक ऑनर कंपनी है उसका CEO है युआन योंगकुंगी, जो एक चाइनीज़ कंपनी है, और उन्होंने अलग अलग चार CEO रख दिए। क्यों? क्योंकि वो चाहते थे चारों कंपनियां एक कंपटीशन करें आपस में और अलग अलग तरीके से business दें उसको। तो पूरा का पूरा सेल होता है, जो प्रॉफिट आता है वो BBK को जाता है। चार अलग अलग CEO अलग अलग ब्रांच बना रखे हैं। अब इन्होंने मार्केट में कैसे कब्जा किया, बहुत ही ध्यान से देखिए इस वीडियो को। सबसे पहले Vivo और Oppo को इन्होंने मार्केट में उतारा, ऑफलाइन स्टोर पर सेल कराया। ऑफलाइन स्टोर पर आपको मिल जाएंगे Vivo और Oppo, और दोनों और सबसे पहले तो चारों कंपनियों के जो ब्रांड एम्बेसडर हैं जो कि एडवर्टाइज करते हैं वो भी सब अलग हैं, ताकि आपको ये फील ना आ पाए कि ये चारों कंपनियां एक ही हैं। तो इसलिए सभी अलग अलग ब्रांड से यहाँ पे एडवर्टाइज कराते हैं। Vivo, Oppo को उन्होंने ऑफलाइन अवेलेबल कराया स्टोर के अंदर, और दोनों के ही पोस्टर्स, एडवर्टाइजमेंट सब कुछ अलग रखा ताकि आपको ये फील ही ना आ पाए Vivo, Oppo दोनों एक हैं। उसके बाद OnePlus जो इनका प्रीमियम फ़ोन माना जाता है, इन्होंने क्या किया, डिस्ट्रीब्यूटर और रीसेलर का जो प्रॉफिट है उनको कवर किया और कस्टमर को दिया, ताकि वो कस्टमर को सस्ता फ़ोन प्रोवाइड करा सकें बहुत अच्छी फैसिलिटी के साथ। तो इनके जो फ़ोन होते हैं, जो 60-70 हज़ार रुपये के फ़ोन होते हैं, वो ये 30-35 हज़ार रुपये में प्रोवाइड करा देते हैं OnePlus के ज़रिए। और OnePlus केवल ऑनलाइन मिलता है इनका, इन्होंने इसको ऑफलाइन स्टोर नहीं दिया।
तीसरा फ़ोन था Realme, जो कि बहुत बाद में लॉन्च किया गया। इसने मार्केट कवर की। ये फ़ोन ऑफलाइन भी अवेलेबल है स्टोर्स पर और ऑनलाइन भी बिकता है। इसने दोनों मार्केट को कवर किया। तो इस तरीके से उन्होंने चार अलग अपनी कंपनियां बना ली और चारों को कंपटीशन में उतार दिया। सारे फ़ोन सब अलग अलग हैं और सभी अलग एडवर्टाइजिंग की जाती है, अलग इनके पोस्टर्स बनाए जाते हैं, ताकि कहीं से भी किसी भी कस्टमर को ये फील ना आए कि ये चारों कंपनियां एक हैं। बात कही जाए तो ये एक नई टेक्नोलॉजी थी, नया अब कह सकते हैं नया आविष्कार किया गया इन्होंने सेल्स को कवर करने के लिए। सबसे बड़ी बात, आप जानते हैं इस कंपनी के बारे में कि वर्ल्ड की सेकंड लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है मोबाइल के लिए, bbk। तो आप समझ गए होंगे क्या इन्होंने किस तरीके से कस्टमर को अपने कब्जे में लिया। यहाँ पर उन्होंने ऑफलाइन जो लोग थे, जो सस्ते फ़ोन पसंद करते थे और स्टोर्स पर जाके ख़रीदना पसंद करते थे, उनके लिए उन्होंने Vivo Oppo रखा अलग अलग तरीके से, अलग अलग एडवर्टाइजिंग से, ताकि वो माइंड को रीसेट कर पाएँ, ताकि दोनों फ़ोन अलग हैं, ताकि आप स्टोर के अंदर जाएँ तो Vivo Oppo देखें, Vivo और Oppo, और आपको फील ना आए कि ये दोनों फ़ोन एक ही कंपनी के हैं। साथ में जो ऑनलाइन प्रीमियम फ़ोन पसंद करते थे तो उनको अलग से ऑनलाइन ही स्टोर पर रखकर OnePlus cell किया गया। और ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों के लिए जो कि मिड रेंज के फ़ोन है, सस्ते फ़ोन है, वो Realme के नाम से उन्होंने निकाला और उससे बाज़ार के अंदर हड़कंप मचा दिया। सबसे बड़ी बात यह है कि ये एक चाइनीज़ कंपनी है। यदि आप भी चाइनीज़ का बहिष्कार करना चाहते हैं तो ज़रूर करें। इन चारों कंपनियों के फ़ोन ना खरीदें और इनका जो प्रॉफिट है वो आप चाइना ना पहुंचाएं। अब बात आती है कि आप कौन से फ़ोन खरीद सकते हैं या और कौन सी चाइनीज़ कंपनी है। अगले वीडियो में हम लेकर आएंगे आपके लिए कि कौन कौन सी चाइनीज़ कंपनी भारत के अंदर अपना बाज़ार फैलाए हुए हैं और जिनको हम खरीद कर उनका प्रॉफिट जो कि चाइना को दे रहे हैं। और चाइना हमारे बॉर्डर पर आप देख ही पा रहे होंगे किस तरीके से अटैक करने के मूड में आ गई है। तो यदि हमारी भारतीय सेना बॉर्डर पर जवाब गोली से देगी, बंदूक से देगी, तो हम अपने वॉलेट से दे सकते हैं। अपने चाइनीज़ एप्लीकेशन, चाइनीज़ सामान, चाइनीज़ मोबाइल जहाँ तक हो कम कीजिए, मत खरीदिए, स्टॉप करिए और आप भी एक सैनिक की तरह देश की सपोर्ट कीजिए। एक एक करके हर व्यक्ति करेगा तो चाइना के लिए प्रॉफिट कम होगा और चाइनीज़ सामान की बिक्री भी कम होगी, उसके पास पैसा भी नहीं पहुंचेगा, इस तरीके से कम से कम आप देश हित में काम कर सकते हैं, अपना देश धर्म निभा सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों। आज उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, जानकारी भी काफ़ी मिली होगी। तो वीडियो को लाइक तो ज़रूर कीजिए और लाइक कीजिए, साथ में कमेंट भी कीजिए अगर आपको पसंद आया तो। अगला वीडियो हम लेके आने वाले हैं आपके लिए चाइनीज़ फ़ोन कौन कौन से हैं और अगर चाइनीज़ फ़ोन हम नहीं खरीदें तो कौन से फ़ोन खरीदें। ये वीडियो बिल्कुल मत भूलिए, ये वीडियो कल आने वाला है आपके लिए, तो बिल्कुल मिस कीजिए। आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब बिल्कुल कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी और इंटरेस्टिंग जानकारी के साथ में, तब तक के लिए ध्यान रखें अपना और अपने आसपास। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।